जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार फेसबुक पेज में। हमारे घर में सबसे बड़े रक्षक देवता कौन से होते हैं? कौन ऐसी शक्ति हैं जिनको घर घर में जरूर स्थापित होना चाहिए? उनके बिना हमारे घर में जिन भी संतान की उत्पत्ति होती है पूर्ण रूप से उनकी रक्षण हो ही नहीं पाती। घर में अगर किसी भी प्रकार की देवी शक्ति की पूजा हो रही है तो इन देवता की उपस्थिति अनिवार्य है। अगर आप किसी प्रकार के प्रेत, विचार इत्यादि बाधा से पीड़ित होते हैं और किसी तांत्रिक के पास, किसी जानकार के पास जाते हैं तो उनके द्वारा आपके घर पे इन्हीं देव शक्ति की किसी न किसी स्वरूप की सुरक्षा लगाई जाती है। ये जो देवता हैं इनकी उपस्थिति, इनकी सिद्धि तंत्र क्षेत्र के प्रत्येक साधक लगभग करते हैं। शायद ही कोई ऐसे साधक होंगे जो नहीं करते होंगे। और यह अनिवार्य है कि प्रत्येक घर में इनका स्थान हो, इनकी पूजा हो। लेकिन कालांतर में जो मध्य काल रहा है भारत में, मुगलों का, अंग्रेजों का जो समय रहा है, इस समय में कहीं ना कहीं आपके मन से, आपके मस्तिष्क के ऊपर में कुछ ऐसा छाप, नकारात्मक छाप आपके ऊपर डाला गया इन देवता के प्रति कि इनको आपने घर से बाहर निकाल दिया। जैसे प्रचलन में आज है कि घर में अभी कुछ लोग वास्तुशास्त्री हैं, वो कहते हैं कि घर में मंदिर ही नहीं बनाना चाहिए, घर में मंदिर नहीं हो सकता, घर में मूर्ति मत रखिए। ये वही लोग हैं जो घर से देवताओं को ही बाहर निकलवा देते हैं। वो बोलते हैं कि घर में आप शिव जी के शिवलिंग मत रखिए, शिवलिंग रखते हैं तो आपको दरिद्रता आएगी, घर में रोग आएंगे, परेशानी आएगी। ऐसे महानुभाव हैं और आप ऐसे लोगों की बात सुनकर घर में इन देवताओं की सेवा पूजा बंद कर देते हैं। यह वो स्वरूप है जो अगर घर में उपस्थित हो तो घर में प्रेत, पिशाच, अभिचारिक बाधा इत्यादि की उपस्थिति होना लगभग नगण्य हो जाती है, जब तक कि कोई बड़ा अपराध ना बन जाए, जब तक कि आप इनके प्रति कुछ विशेष अपराध ना कर दें। ये देवता हैं भगवान भैरव, और घर में भैरव जी के बटुक स्वरूप की स्थापना अवश्य प्रत्येक सनातनी व्यक्ति को करनी चाहिए। भगवान काल भैरव और भगवान बटुक भैरव दोनों में क्या अंतर है, इतना केवल समझ लीजिए कि भगवान काल भैरव जो कि साक्षात भगवान सदाशिव के शरीर से प्रकट हुए थे, जब ब्रह्मा और विष्णु जी की परीक्षा ली गई थी, प्रथम अग्निलिंग, अग्नि स्तंभ के रूप में जब लिंग अपना प्रकट किए थे, अपना स्वरूप प्रकट किए थे, आकाश लिंग प्रकट किए थे भगवान शिव, जो शिवरात्रि के पर्व काल इत्यादि हम लोग मंगाते हैं, शिव महापुराण में इसकी चर्चा है, वो भगवान काल भैरव हैं उनका स्वरूप। बटुक भैरव का स्वरूप ऐसा है कि जब भगवान महादेव भगवती महाकाली के चरणों के नीचे आ गए, तब महा महामाया ने कहा कि आप जो है कभी भविष्य में इस प्रकार से मेरे चरणों के नीचे ना आए, इस हेतु आप हमें संकल्प दीजिए, हमसे आप वचन दीजिए। तब भगवान शिव ने भगवती के स्वरूप की रक्षा के लिए, जब माँ उग्र होती हैं तो अपने नियंत्रण से बाहर चली जाती हैं, असंतुलित हो जाती हैं, उनको नियंत्रित और संतुलित करने के लिए भविष्य में ऐसा अगर ना करें तो फिर क्या करें, तो उसमें यह वर्णन आता है, स्कंद पुराण इत्यादि में वर्णन है, देवी भागवत में वर्णन है कि दारुक नामक राक्षस का अंत करने के लिए जब भगवती ने महाकाली का स्वरूप धारण किया था तो पुनः अनियंत्रित हो गई थी। तब भगवान शिव ने बटुक स्वरूप को धारण किया था, बच्चे का स्वरूप, जो कि छोटा सा बच्चा, आठ वर्ष से कम आयु का बच्चा, बाल भैरव, बटुक भैरव, और उन्होंने उनको माँ माँ कह करके पुकारा। तब माँ भगवती इस बालक के इस शब्द से माँ शब्द को सुन करके वह शांत हो गई थी और भगवान बटुक भैरव की उत्पत्ति इस प्रकार से हुई। तो भगवान शिव साक्षात बटुक स्वरूप में माँ के निकट स्थित हुए और माँ भगवती दुर्गा जहाँ कहीं भी, माँ भगवती महाकाली जहाँ कहीं भी पूजित होती है वहाँ बटुक भैरव का पूजन अवश्य होता है। बटुक का पूजन अनिवार्य होता है, साक्षात शिव है ये। तो घर में बटुक भैरव की स्थापना अनिवार्य हो जाती है। जानिए कि जब भी तंत्र का प्रयोग होता है, विचार का प्रयोग होता है, तो मसानिक शक्तियों का प्रयोग किया जाता है। जो कच्चे कलबे मसान इत्यादि होते हैं वो घर में आसानी से प्रवेश कर जाते हैं। जो बड़ी शक्तियाँ होती हैं, चूंकि वो बाल स्वरूप में है, बच्चे स्वरूप में है, तो वो एक योनि ही, तो उनकी उनको रोकते नहीं हैं। वहाँ पर जब बटुक भैरव की उपस्थिति रहती है, अगर उनका सेवा पूजा होते रहता है तो इनके माध्यम से उनके ऊपर रोक लगता है। पूर्ण रूप से सुरक्षा भैरव जी के कारण ही लगता है। बाल स्वरूप में भैरव जी हो, बटुक स्वरूप में भैरव जी हो, हनुमान जी का बाल स्वरूप हो, गणपति जी का बाल स्वरूप हो, जो घर के ऊत होते हैं, जो छोटे बच्चे जिनकी मृत्यु गर्भ में या जन्म लेने के पश्चात हो जाए, जिनका जन्म ना हुआ हो, उनकी शांति गणपति जी के बाल स्वरूप से होती है, उनके तर्पण से होती है, भैरव जी के पूजन से, सपर्या इत्यादि से होती है। ऐसी स्थिति बनती है तब। इसलिए घर में भगवान बटुक भैरव का स्थान अवश्य होना चाहिए। कैसे और कहाँ होना चाहिए? अगर आप भगवती की सेवा पूजा कर रहे हैं तब तो अवश्य ही जगदम्बा के बाईं ओर, यानी आपके दाहिनी ओर जब आप पूजा करने बैठेंगे तो वहाँ भैरव जी का स्थान देंगे। और अगर अन्य देवी देवताओं की सेवा पूजा कर रहे हैं तो उनके पंचतायन के अनुसार अथवा शिव जी के पास में भैरव जी का स्थान, बटुक भैरव जी का स्थान देना चाहिए। बटुक भैरव जी के लिए आप त्रिशूल रख सकते हैं प्रतीकात्मक रूप में, उनका सुंदर सा छाया चित्र रख सकते हैं, या आपकी इच्छा हो तो आप उनका श्री विग्रह भी छोटा सा रख सकते हैं, छः इंच से कम का, पीतल का रख लीजिए अथवा चांदी का भी रख सकते हैं, लेकिन जो श्री विग्रह हो वह ठोस हो और उसमें बटुक भैरव भी आशीर्वाद की मुद्रा में हो, यानी कि आशीर्वाद प्रदान कर रहे हों। इस प्रकार का जैसा इस फोटो में आप सभी देख रहे हैं, ऐसा श्री विग्रह आप रख सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं। किस प्रकार स्थापित करना चाहिए और कब स्थापित करना चाहिए? भगवान काल भैरव की उत्पत्ति का जो दिवस है वह माना गया है मार्गशीर्ष महीने के कृष्ण पक्ष अष्टमी को, और जिस समय की यह भी माना जाता है कि उसी समय भगवान शिव जो है अग्निलिंग के रूप में प्रकट हुए थे, अग्निस्तंभ के रूप में प्रकट हुए थे। और जो भगवान बटुक भैरव हैं उनकी उत्पत्ति जयंती इत्यादि जो है गंगा दशहरा, यानी कि जो महीना चल रहा है ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष दसवीं तिथि, इसमें जो है भगवान बटुक भैरव की उत्पत्ति मानी गई है। तो गंगा दशहरा के दिन ही भगवान बटुक भैरव जी का पूर्ण रूप से उत्पत्ति काल माना गया है और उस दिन ही इनकी विशेष पूजा इत्यादि करनी चाहिए। ऐसे तो कृष्ण पक्ष की अष्टमी या शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को आप भगवान भैरव जी की स्थापना घर पे बटुक भैरव जी की कर सकते हैं। अगर गंगा दशहरा का पूर्ण पर्व आपको प्राप्त हो रहा हो, उस समय के आसपास आप अगर यह वीडियो सुन रहे हैं किसी भी वर्ष, तो गंगा दशहरा के दिन अवश्य ही आप घर पे भगवान बटुक भैरव जी की विशेष पूजन विधि करें। आप फोटो स्थापित कर लें, श्री विग्रह, अथवा वह भी नहीं कर सकते तो सुपारी के रूप में त्रिशूल रख सकते हैं। त्रिशूल ना रखे तो सुपारी जो है उसके ऊपर में कलावा लपेट करके और उनको ही दूध इत्यादि से स्नान करा करके बटुक स्वरूप में वहाँ स्थापित कर सकते हैं।
और उसके पश्चात उनके निमित्त उनका जो प्रिय भोग है वह लड्डू है, बूंदी के लड्डू, जलेबी उनका प्रिय भोग है, वह उन्हें भोग में लगा करके आप पूजन कर सकते हैं। आरंभिक पूजन जो है कम से कम 40 दिन का उनका अगर करते हैं तो अति उत्तम है। अगर आपको मंत्र इत्यादि प्राप्त है तो 40 दिन तक 40 माला जाप करना चाहिए, अति विशिष्ट होता है। और अगर वह नहीं कर सकते तो रुद्रयामल तंत्र के अंतर्गत जो बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम है उसका पाठ आपको प्रतिदिन कम से कम 27 बार या 108 बार 40 दिन तक लगातार करेंगे तो किसी भी प्रकार की आपत्ति विपत्ति हो, चाहे वो तंत्र विचार का हो, शत्रु के द्वारा कोई षड्यंत्र इत्यादि हो, उन सभी से भगवान जो है आपके आपको उस आपत्ति विपत्ति आपदा से निकालते हैं, रक्षण करते हैं और अंशात्मक रूप से उस जगह पर स्थापित हो जाते हैं आपके घर परिवार के रक्षण हेतु। उस दिन गंगा दशहरा के दिन भगवान बटुक भैरव के निमित्त दीपदान अवश्य करना चाहिए। दीपदान की विधि आप जैसे काल भैरव की जो दीपदान की विधि बताई गई है उस वीडियो को देख लीजिए, उसका लिंक भी दे देंगे। उसी अनुसार आप घर में यह विधि विधान करें। उस दिन आपको मंदिर में करने की आवश्यकता नहीं है, घर में आप बटुक भैरव के निमित्त दीपदान, बलि विधि इत्यादि करें। इससे भगवान बटुक भैरव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। तो आशा करते हैं कि आप सभी सनातनी बंधु इस वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, वैसे लोगों के साथ शेयर कीजिएगा अपने इष्ट मित्र के साथ जिनका आप कल्याण चाहते हो, और अपने घर में भगवान बटुक भैरव की स्थापना अवश्य करें। चाहे आप देवी के किसी भी स्वरूप को मानते हो, बटुक उसमें अवश्य पूजित होते हैं। किसी भी मंडल में बटुक का स्थान होता है, उनके बिना कभी भी कोई पूजा पूर्ण नहीं होती। जैसे गणपति का पूजन अनिवार्य है, वैसे बटुक भैरव का भी पूजन अनिवार्य है। उनके पूजन के बिना ना शिव पूजन ना दुर्गा पूजन कभी पूर्ण नहीं होती है, ना पूर्ण फल प्राप्त होता है। इसलिए उनका स्थान अवश्य दें, भले आप छोटी सी सुपारी के रूप में दें, मानसिक रूप से दें, और उनके निमित्त आप अलग से भोग केवल पूजन विशेष पूजन के समय लगाना, ऐसा नहीं कि अलग से उनके लिए पूरा आप पूरा विस्तृत रूप से व्यवस्था कीजिए, लेकिन सामान्य रूप से भी उनका सेवा पूजा अवश्य आपको करना चाहिए। आशा करते हैं कि इस विषय से आप सभी लाभ उठाएंगे और भगवान बटुक भैरव की कृपा को प्राप्त करेंगे। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।